महादेव, आप सभी का हमारे चैनल shiv katha upay पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसी हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ दर्शकों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों आप सभी जानते हैं 23 अगस्त दिन बुधवार को सावन माह की अंतिमी सप, अंतिम सप्तमी तिथि है। यह बाकी के 9 दिन, जब जाने हम कि 23 अगस्त से लेकर 31 अगस्त तक 9 ही दिन बाकी हैं सावन के समापन में, तो इन 9 दिनों में और खासकर अंतिम सप्तमी के दिन में शाम के समय प्रदोष काल में आप इस एक उपाय को करना ना भूलें। महादेव की कृपा से जीवन के सभी कार्य बनेंगे और माता गौरी की कृपा से आपके घर में धन लक्ष्मी की वृद्धि होगी। यदि आप चाहते हैं कि आपके कार्य बने, आपके कार्य में विघ्न ना आए, तो इस एक उपाय को अवश्य ही करिएगा, जिससे कि महादेव की कृपा से जीवन के सभी कार्य बनने लगेंगे। चलिए जानते हैं कौन सा है वह अचूक उपाय और किस प्रकार से आपको करना है। पूजनीय पंडित जी ने अपने श्री शिव महापुराण कथा में विशेष रूप से इस उपाय का वर्णन किया है। यदि आप सच्चे मन से और पूर्ण विश्वास के साथ इस एक उपाय को कर लेते हैं तो महादेव आपके सभी बिगड़े हुए कार्यों को बना देंगे और आपको हर कार्य में सफलता की प्राप्ति कराएँगे। वहीं माता लक्ष्मी आपके घर में स्थायी रूप से वास करेंगी। इस उपाय के लिए आपको 5 दीपकों की आवश्यकता होगी। अब आप चाहें तो आप आटे के दीपक ले सकते हैं मित्रों, या मिट्टी के दीपक ले सकते हैं। यदि आप आटे के दीपक बना रहे हैं तो उसमें आप नमक का प्रयोग भूलकर भी ना करें और आटा भी उतना ही ले जितने आपको दीपक तैयार करने हैं। उसके बाद में पांचों दीपकों में आपको लंबी बाती लगानी है और शुद्ध देसी घी के दीपक तैयार करने हैं। सबसे पहला दीपक आपको शाम के समय प्रदोष काल में घर के मंदिर में जलाना है। घर के मंदिर में दीपक जलाने से माता लक्ष्मी घर में आमंत्रित होंगी और स्थायी रूप से घर में वास करेंगी। दूसरा दीपक आपको अपने रसोई घर में जलाना है। रसोई घर में पीने के पानी वाले स्थान पर आपको दीपक जलाना है। आप सभी जानते हैं और पूजनीय गुरुजी ने भी अपनी श्री शिव महापुराण कथा में बताया है कि पीने के पानी वाले स्थान के पास हमारे पितरों का वास होता है और रसोई घर में माता अन्नपूर्णा का निवास होता है, जिससे कि माता अन्नपूर्णा की कृपा से पूरे साल घर में धन धान की वृद्धि होगी और पितरों का भी आशीर्वाद प्राप्त होगा। तीसरा दीपक घर के मुख्य द्वार पर आपको जलाना है। मुख्य द्वार पर दीपक जलाने से माता लक्ष्मी घर में आमंत्रित होती हैं और स्थायी रूप से घर में वास करती हैं। चौथा दीपक आपको बेलपत्र के वृक्ष के नीचे जलाना है। आप सभी जानते हैं कि बेलपत्र के वृक्ष में स्वयं ही देवाधिदेव महादेव का वास माना जाता है। यदि आपके घर के आसपास या मंदिर में बेलपत्र का वृक्ष ना हो तो आप समी वृक्ष के नीचे या आंवले के वृक्ष के नीचे भी दीपक को जला सकते हैं।
चौथा, पांचवा दीपक पांचवा दीपक आपको शिवालय जाकर यानी कि शिव मंदिर जाकर भगवान के शिवलिंग के समक्ष में ही आपको जलाना है। और यदि इन पांच स्थानों पर आप दीपक नहीं जला पा रहे हैं तो अपने घर के मुख्य द्वार पर पांचों दीपकों को एक साथ रख माता लक्ष्मी, महादेव, माता पार्वती का स्मरण कर दीपकों को प्रज्वलित करें। कामना करें आपकी वह कामना सावन के समापन से पूर्व ही पूर्ण होगी। धन्यवाद दर्शकों, वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, कमेंट करें। हर हर महादेव।